राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको धनतेरस की कथा और धनतेरस का महत्व बताएंगे। दोस्तों, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। धनतेरस को धन त्रयोदशी, धनवंतरी त्रयोदशी या धनवंतरी जयंती भी कहा जाता है। मान्यता है कि समुद्र मंथन के दौरान कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी के दिन भगवान धन्वंतरी अपने हाथों में अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे। धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी, भगवान श्री गणेश, माता लक्ष्मी, भगवान कुबेर और यमराज की पूजा की जाती है। धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा करने से आरोग्य और दीर्घायु की प्राप्ति होती है। यमराज की पूजा करने से अकाल मृत्यु का भय टल जाता है। कुबेर देव की पूजा करने से जीवन के समस्त भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है। भगवान श्री गणेश और माँ लक्ष्मी जी की पूजा करने से घर धन धान्य से परिपूर्ण हो जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार धनतेरस के दिन जिस चीज की खरीदारी की जाती है उसमें तेरह गुना वृद्धि होती है। शास्त्रों के अनुसार आज के दिन सच्चे मन से धनतेरस की कथा सुनने मात्र से ही माँ लक्ष्मी की कृपा से गरीबी और दरिद्रता का नाश होता है। धन वैभव और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति मिलती है। शास्त्रों के अनुसार धनतेरस की कथा इस प्रकार है। एक समय भगवान विष्णु मृत्यु लोक में विचरण करने के लिए आ रहे थे। तब मां लक्ष्मी ने भी उनके साथ चलने का आग्रह किया। तब भगवान विष्णु जी ने कहा कि यदि मैं जो बात कहूँ तुम अगर वैसा ही मानो तो फिर चलो। तब लक्ष्मी जी ने उनकी बात मान ली और भगवान विष्णु के साथ भूमंडल पर आ गईं। कुछ देर के बाद एक जगह पर पहुंचकर भगवान विष्णु ने लक्ष्मी जी से कहा कि जब तक मैं न आऊं तुम यहाँ ठहरो, मैं दक्षिण दिशा की ओर जा रहा हूँ, तुम उधर मत आना। विष्णु जी के जाने पर लक्ष्मी जी के मन में कौतूहल जागा कि आखिर दक्षिण दिशा में ऐसा क्या रहस्य है जो मुझे मना किया गया है और भगवान स्वयं चले गए। लक्ष्मी जी से रहा न गया और जैसे ही भगवान आगे बढ़े लक्ष्मी जी भी पीछे पीछे चल पड़ी। कुछ ही आगे जाने पर उन्हें सरसों का एक खेत दिखाई दिया जिसमें खूब फूल लगे थे। सरसों की शोभा देखकर वह मंत्रमुग्ध हो गए और फूल तोड़कर अपना श्रृंगार करने के बाद आगे बढ़े। आगे जाने पर एक गन्ने के खेत से लक्ष्मी जी गन्ने तोड़कर रस चूसने लगे।
उसी क्षण विष्णु जी आए और यह देख लक्ष्मी जी पर नाराज होकर उन्हें शाप दे दिया कि मैंने तुम्हें इधर आने को मना किया था, पर तुम ना माने और किसान की चोरी का अपराध कर बैठी। अब तुम इस अपराध के जुर्म में इस किसान की बारह वर्ष तक सेवा करो। ऐसा कहकर भगवान उन्हें छोड़कर छह सागर चले गए। तब लक्ष्मी जी उस गरीब किसान के घर में रहने लगी। एक दिन लक्ष्मी जी ने उस किसान की पत्नी से कहा कि तुम स्नान कर पहले मेरी बनाई गई इस देवी लक्ष्मी की पूजा करो, फिर रसोई बनाना, तब तुम जो मांगोगी मिलेगा। किसान की पत्नी ने ऐसा ही किया। पूजा के प्रभाव और लक्ष्मी जी की कृपा से किसान का घर दूसरे ही दिन अन्न, धन, रत्न, स्वर्ण आदि से भर गया। लक्ष्मी जी ने किसान को धन धान्य से परिपूर्ण कर दिया। किसान के बारह वर्ष बड़े आनंद से कट गए। फिर बारह वर्ष के बाद लक्ष्मी जी जाने के लिए तैयार हुई। विष्णु जी लक्ष्मी जी को लेने आए तो किसान ने उन्हें भेजने से इनकार कर दिया। तब भगवान जी ने किसान से कहा कि इन्हें कौन जाने देता है, यह तो चंचला है, कहीं नहीं ठहरती, इनको बड़े बड़े नहीं रोक सके। इनको मेरा शाप था, इसलिए बारह वर्ष से तुम्हारी सेवा कर रही थी। तुम्हारी बारह वर्ष सेवा का समय पूरा हो चुका है। किसान हठपूर्वक बोला कि नहीं, अब मैं लक्ष्मी जी को नहीं जाने दूंगा। तब लक्ष्मी जी ने कहा कि हे किसान, तुम मुझे रोकना चाहते हो तो जो मैं कहूँ वैसा करो। कल तेरस है, तुम कल घर को लीप पोत कर स्वच्छ करना, रात्रि में घी का दीपक जलाकर रखना और सायकाल मेरा पूजन करना और एक तांबे के कलश में रुपए भरकर मेरे लिए रखना। मैं उस कलश में निवास करूंगी, किंतु पूजा के समय मैं तुम्हें दिखाई नहीं दूंगी। इस एक दिन की पूजा से वर्ष भर मैं तुम्हारे घर से नहीं जाऊंगी। यह कहकर वह दीपकों के प्रकाश के साथ दसों दिशाओं में फैल गईं। अगले दिन किसान ने लक्ष्मी जी के कथन के अनुसार पूजन किया। उसका घर धन धान्य से पूर्ण हो गया। इसी वजह से हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन माता लक्ष्मी का पूजन होने लगा। धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी का जो पूजन करते हैं और इस कथा को सच्चे मन से सुनते हैं, साल भर उनके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहती।
माता लक्ष्मी की कृपा से उन्हें सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति मिलती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.